तुप्टर बिग्याश्रेश्टर पैथोलोजिस्ट हैम्स होस्पिटर ना काम गरदेशु। हेमोफीलिया योचे एक्सलिंग्स रिसेशिट डिसॉर्डर हो। यहलाई चे आमले ब्लीडिंग डिसॉर्डर पने बाच्छु। ब्लीडिंग डिसॉर्डर कीना बन्चा वने आमरो बोडि मा जों कोगुलेशन फैक्टर जरु होंचा यहसमाचे सटें फैक्टर होंचे डिफिचेंट होंचा और डिफेक्टिव होंचा त्यों कारणले चे तबैगो कोगुलेशन उनामा रोग जर्म्नमा मदत उदेना ते बार ब्लीडिंग उने कारणले यहलाई चे ब्लीडिंग डिसॉर्डर बनेगो। आमरा बाधीं माँ बार ओर होक्डियेशन फैक्टर चो और यह देरे पनिये उन्ग्छा तरब बार ओर मेहने आमोफीलिक उने अफेक्ट उने कोबूलेशन फैक्टर चै फैक्टर 8 और 9 हो येदी factor 8 deficiency अथवा defective boy बन्चे, हेमोफीलिया A बन्च, येदी factor 9 deficiency अथवा defective boy बन्च, येला हेमोफीलिया B बन्च परसन मां उन्ने क्रोमोजोम को नम्मर चे 46 तो, जुन मां चे लिए तपाइको sex chromosome लेचे, male रफीमेल चुट्याओंच अब ये एक्सलिंग disease बन्च, ये तपाइको X chromosome मां उन्च, तेले चे तपाइको factor 8 ले कोड़ गर्षा, factor 8 coagulation factor लेचे कोड़ गर्षा, जुन चे अब तपाइको F8 मां defective boy बन्च, अटोमेटिकली factor 8 मां defective boy बन्च अब ये एक्सलिंग बन्च, अब ये एमोफील्या अब ये तपाइको mild moderate severe, according to the range of the factor 8 S. ये एमोफील्या चे अब दन्च, बंसानुगत रोग भयो ते बारे ये जन में देही लागने रोग हो, एसको लागी चे prevention बन्दा पनी अब आमने लागी सखेको रोग लाइचे, यो completely curable रोग चे होई ना, तर एसको लागी चे आमने ट्रीट्मेंट दीएर, मैं चेको चे क्यारियर स्टेट मा बसा है, की ना बंदा हैईरी चे, मेल मा अगी बने जोस्ते एक्स रो वाइल होँच, तर फीमेल माचे ग्वीटा एक्स होँच, योड़ा एक्स डिफेक्टिव बहो पनी अरको एक्स ता गामने चंत, ते फीमेल मा ते बहोरा, वहाँचे क्यारियर पेशेंट ले आउदा हैचे, हेमोपीडिया माँचे, माइड, मॉड्रेट, सीबेर बनेर, क्याटेगोराइज गरेको हुन्च, फैक्टर एट को रेंज एलेर, येधी माइड छा बने, पेशेंट को ब्लीडिंग ना उना पनी सक्षा, कुनेपनी इंजुरी अथा कट, एक्स अणि सीविवे केसे जर्माचे, तपहेको स्पॉंटेनेस ब्लीडिंग हुन्च, देव भणेगों छे, कुनेपनी कट चाहिना, सर्जेरी गराएचेना ट्रामा गराचेना ट्रामा बहको चाहिना, तरह उसको इंटरनल ब्लीडिंग हुन्च, अणि यो ब्लीडिंग अरू ह पुछी देखीने सिंप्टम जलचे, मेंनी पेन, फीबर होना सक्षा, अरु टैकिकार्डिया, टैकिक्निया इन अरु पन देखीना सक्षा पेशेंट मां हेमोफीलिया को लागी छे नॉर्मली रूटीन लाब मां छे स्क्रीनिंग टेस्ट करना सक्षा इसको लाएचे मेंगी छे तपवाईगो एक्टिबेटेड पार्शे थ्रोंब प्लास्टिम टाइम बनने होन्चे जुन लेचे फैक्ट एट डिफिशेंट बखो न बखो पता लाँचे यह यह प्रोलांग बायो बने तेसपची आने और वह स्पेसिफिक टेस्ट अर्मा जाना सक्षा जुन छे अब फैक्ट एट एसे हुंचा जुन बेरियस मेथड बाट गरना सक्षा को कोलुरी मेठी मेथड बाट इलाइजा मेथड बाट गरना सक्षा तेसरीच आंगे डाइगनोसिस टेस्ट वर्स्ट अर्मोफीलियांचे कियो टोटली क्योरेबल डिजीज चे वही ना तर टाइमली डाइगनोस गर्यो बने पेशेंट ना और टाइमली ट्रीट्मेंट द क्यों गर्मोफीलियांचे को बाट प्लाइबल टाइईगे फ़र्स थारीट्मोफीलियांचे ना थे वाहीज़ उन्हें बाट अर्टेवम।